आप सभी का स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान उद्दीन सिद्दीकी। uddhav thackeray एक ऐसे नेता बनकर सामने आए हैं, शायद ही भारत के इतिहास में ऐसा कोई नेता दिखा हो, जिस कट्टर विचारधारा के समर्थक थे वह, जिस कट्टर विचारधारा की पार्टी के सहयोगी दल थे वह, वह दल जो हिटलर की नीतियों को आगे बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है, फासिस्ट के नाम से जाना जा रहा है देश भर में, आप उसके सहयोगी दल थे और इतनी जल्दी आपका चरित्र बदल जाता है, यह वाकई वाकई में वाह वाही की बात है। आप जिस तरह के कदम उठा रहे हैं वह सभी ऐतिहासिक कदम हैं। जिस तरह शपथ लेने के बाद आपने पत्रकार को फटकार लगाई थी, आहत हुआ था मैं उस बात से, लेकिन अब समझ में आ रहा है कि आपके विचार बदल रहे थे, इस वजह से आपने पत्रकार से इस तरह की बात की। जब आपसे पूछा गया कि secularism के रास्ते पर चलेंगे, आपने कहा बिल्कुल नहीं, संविधान के रास्ते पर चलेंगे और संविधान सेकुलर ही है। यह बात कही थी uddhav thackeray ने। तब उस वक्त लग रहा था कि उद्धव शायद अपनी उन बातों को से जो उन बातों का जवाब न देना पड़े जो भारतीय जनता पार्टी के साथ रह के उन्होंने कार्य किए हैं, इसलिए शायद वह भड़क गए हैं। लेकिन वह क्यों भड़के थे आज समझ में आ रहा है। जैसे ही वह मुख्यमंत्री बनते हैं, किसानों के लिए योजनाएं लाते हैं। देवेंद्र फडणवीस के कार्यकाल में जिस तरह पेड़ों को काटा जा रहा था मेट्रो शेड कार पार्किंग के लिए, और उसके खिलाफ प्रदर्शन करने वाले जो कि नेता नहीं थे, समाज सेवी थे, उनके खिलाफ एफआईआर कर दी गई थी, मुकदमा दर्ज करवा दिया गया था। uddhav thackeray आते हैं, पेड़ों की कटाई को बंद करवाते हैं, जो मुकदमे दायर किए गए थे उन्हें वापस ले लेते हैं। यह बहुत ही ऐतिहासिक कदम था, लेकिन नहीं पता था कि इससे बड़ा भी कदम उठाने वाले हैं uddhav thackeray. पहले तो उन्होंने कहा कि nrc और npr, caa maharashtra में लागू नहीं होंगे, जिससे मुस्लिम समुदाय को एक भरोसा प्राप्त हुआ uddhav thackeray का। वही shiv sena जो कल तक बाबरी विध्वंस में खुश होती हुई नजर आती थी, लेकिन आज वही shiv sena मुसलमानों के हक के लिए भी खड़ी होती नजर आ रही है। uddhav thackeray ने ऐसा कौन सा फैसला ले लिया जिसको हम ऐतिहासिक कह रहे हैं? संविधान की प्रस्तावना की बात चल रही थी। uddhav thackeray ने कहा था कि 26 जनवरी से सभी स्कूलों में यह प्रस्तावना पढ़ी जाएगी, और अब उन्होंने यह भी कह दिया है कि प्रत्येक शनिवार संविधान की प्रस्तावना बच्चों को सुनाई जाएगी, जिससे विविधताओं में एकता की जो परिभाषा है भारत में वह स्पष्ट होती नजर आए बच्चों के सामने। जिन बच्चों को बचपन से ही सांप्रदायिक रास्ते पर लिया जा रहा है, लिए जा, जा रहा है, आरएसएस के कार्यालयों में आपने देखा होगा किस तरह जब उनकी परेड होती है छोटे छोटे बच्चों को किस तरह से अल्पसंख्यकों के खिलाफ भड़काया जाता है। यह मैं गलत नहीं कह रहा हूँ। जहाँ परेड चल रही हो प्रातःकाल, आप उठकर जाइए और उनकी बातें सुनिए। आप, मैंने सुनी है, किसी की बताई हुई बात नहीं कह रहा हूँ। उनकी बातों को सुनिए, तब आपको स्पष्ट होगा कि आखिर बच्चों को क्या सिखाया जा रहा है। वहीं जब स्कूलों में संविधान की प्रस्तावना पढ़ाई जाएगी, प्रत्येक शनिवार वो संविधान की प्रस्तावना को सुनेंगे, तब वह अपने संविधान को समझ पाएंगे और उस पर गर्व करेंगे कि आखिर हमारा संविधान कितना महान है, किस तरह से सभी धर्म और जातियों को, सभी समुदायों को समानता दे रहा है। तब उनके यह बात समझ में आएगी। uddhav thackeray का यह कदम आने वाले भविष्य में याद रखा जाएगा। पहले ऐसे मुख्यमंत्री बने हैं जिन्होंने इस प्रकार की घटना को, इस प्रकार की जो ये योजना कहें आप, घटना कहें या फिर कानून कहें, जो भी आपके समझ में आता है, उन्होंने लागू कर दिया है। उनके इस कदम से प्रभावित हुए कमलनाथ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, उन्होंने मध्य प्रदेश में भी इस नियम को लागू कर दिया है कि अब यह नियम लागू रहेगा। हम आपको बता दें कि मुंबई का सांता क्रूज का रामेश्वरम विद्यालय है, सांता क्रूज में रामेश्वर रामेश्वर विद्यालय है। वह ऐसा स्कूल है जहां बच्चे रोजाना संविधान की प्रस्तावना का पाठ करते हैं, रोजाना। और इसे अनिवार्य बनाए जाने से विद्यार्थी और शिक्षक सभी खुश हैं, बच्चे दुखी भी नहीं हैं। आपने देखा होगा प्रेयर का समय होता है, बच्चे काफ़ी लेट आते हैं कि प्रेयर ना पढ़नी पड़े। जब संविधान की प्रस्तावना जोड़ दी जाएगी तो बच्चों में शायद आलस आएगी, यह स्वाभाविक है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन इस सांता क्रूज में उपस्थित जो रामेश्वर विद्यालय है, यहाँ रोज बच्चे पढ़ते हैं प्रस्तावना को, और वह खुश भी हैं, शिक्षक भी और बच्चे भी। तो इसी तरह से देश का यदि भविष्य बनाना है तो सभी स्कूलों में, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी शासित प्रदेश हो या फिर ना हो, प्रस्तावना कोई हिंदू मुसलमान की थोड़ी है, प्रस्तावना तो पढ़ाई जानी चाहिए, सबको यह लागू कर देनी चाहिए। इस संबंध में आपकी क्या राय है? आपकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है। कार्यक्रम को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।